हेलो एवरीवन, नमस्ते, आदाब एंड सत श्री अकाल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो देखिए जी, सुबह के ग्यारह बज रहे हैं, ग्यारह बजने में अभी पाँच मिनट बाकी हैं और मैंने कर ली है अपनी व्लॉग की स्टार्टिंग। और आज अगर दिन की बात बताऊँ तो आज दिन है जी शुक्रवार और तारीख है आज twenty four fourth of Feb आज, और कल है फिफ्थ फेब। और <clears throat> आज मैं बुटीक पर नीचे नहीं गई अपने हस्बैंड के साथ, क्योंकि आज मेरा था कि आज मुझे सारा काम ख़त्म करना है और लड़कियां तो आएंगी, उनको मैंने बोल दिया है कि अगर शटर बंद भी होगा तो तुम आ जाना, मैं इधर से मतलब जिस तरफ से दरवाज़ा है उस तरफ से उनको जो है बुटीक में काम बता दूंगी तो वो कर लेंगी। तो <clears throat> मैंने बुटीक जो शटर है वो दोपहर को जब मेरे हस्बैंड लंच करने आएंगे तो तब खोल देंगे। और अभी मैं अगर आपको घर के हालात दिखाऊं तो घर के हालात कुछ बहुत ही अच्छे नहीं हैं। वो इस वजह से क्योंकि दो तीन दिन से मैं काम में बहुत ज़्यादा बिजी थी तो मेरे से काम नहीं हुआ और मेरी तबीयत भी कुछ ख़राब थी। और कल है मैं हमारी मैरिज anniversary, तो आज मुझे मार्केट भी जाना है, सो इस वजह से मैंने शटर ओपन नहीं किया कि अगर मेरा टाइम मतलब बच गया तो मैं शटर बंद बंद ही जो है मार्केट जाऊंगी और उसके बाद फिर जो है अपना काम करना स्टार्ट कर देंगे। तो अभी जो है मैं घर के हालत सुधारने लगी हूँ। मेरा टारगेट है कि एक घंटे में काम जब सारे ख़त्म करने हैं बारह बजे तक। देखती हूँ हो पाते हैं या नहीं। और आज मुझे कुछ स्पेशल भी बनाना है क्योंकि कल मैंने बनाए थे गुलगुले और जो नमकीन टिक्कियाँ होती हैं वो, तो आज मुझे बनाने हैं दही बल्ले और शाही पनीर बनाना है क्योंकि कल है हमारी मैरिज anniversary. तो कल के दिन हमारे यहाँ बनती है शगुन की दाल, जिसको आ, काली दाल भी बोलते हैं और माँ मसूर की दाल भी बोलते हैं शायद, पता नहीं मुझे उसको। मैं तो ज़्यादा महा साडे मतलब आ, हमारे पंजाबी में महा दी दाल या माँ छोलिਆਂ दी दाल इदा बोलते हैं। सो चलिए जी आपको घर दिखाती हूँ। और आज मैंने पहना है नया सूट, नया क्या पुराना ही है, मतलब स्टिच अभी इस साल किया है। देखिए जी यहाँ पर उनकी पानी की बॉटल पड़ी है, वो जो नहीं लेके गया आज ऑफिस। ये मैं जो है रस्सियाँ सी बनाई है नाड़े से, क्योंकि जो ब्लूस्टर कवर होते हैं मतलब गोल पिल्लो कवर होते हैं तो उनके ऊपर डालने के लिए जो उनके बीच में डालने पड़ते हैं, उनको साइडों से बांधना पड़ता है, तो उसके लिए। और यहाँ पर ये बीपी की मशीन है, क्योंकि कल उनका सिर दर्द बहुत हो रहा था तो उन्होंने बीपी चेक किया था। और ये मेरे हस्बैंड लेके आए हैं मेरे लिए, क्योंकि मुझे ये बहुत अच्छी लगती हैं। तो काफ़ी टाइम से मिले नहीं पा रही थी, तो अभी उनको मिली तो वो छः सात इकट्ठी ले आए। यहाँ हमारा लूडो टेबल पड़ा है, हीटर नीचे रखा है, चप्पल वो मैंने चेंज कर ली क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फिसल रही है और इसकी वजह <clears throat> मेरी परसों बहुत तबीयत ख़राब हुई वो इस वजह से क्योंकि इस चप्पल को पहनकर जो मैं ऊपर सीढ़ियाँ चढ़ रही थी और मेरा पैर इतनी ज़ोर से फिसला कि मैं नीचे के मतलब ना आपको दिखाती हूँ। <clears throat> तो देखिए जी, मैं यहाँ से ऊपर आ रही थी तो मैं यहाँ फोर्थ स्टेप पर यहाँ पर थी ऊपर। यहाँ पर ना उसका पिस्ता का जो है बाहर का कवर शेल वो पड़ा था, उससे मेरा पैर फिसला तो यहाँ से मैं फिसलती हुई सीधी वहाँ जहाँ मैट है नीचे वहाँ तक गई। मतलब एक गिरी भी सीधी सीधी तो इतनी ज़्यादा चोट आई मतलब बहुत ज़्यादा पेन हो रही थी, पूरी बॉडी में एक अकड़न सी आ गई थी और अचानक गिरने की वजह से मेरी हार्ट बीट भी इतनी तेज़ हो गई थी कि मुझे लग रहा था कि बस अब मैं गई। तो जी चलो छोड़ो, अब तो मैं ठीक हूँ। तो जी ये हैं कुछ घर के हालात। चप्पल मैंने इसलिए वो नहीं पहनी, खाना खाया था तो ये टावल बिछा कर खाते हैं ताकि बेड शीट्स गंदी ना हो। इसको झाड़ना है और इसको इकट्ठा कर कर सोफ़ा बनाना है। हीटर यहाँ से उठा दूंगी। बेडशीट मैं अभी जो है झाड़ कर बिछाने लगी हूँ। क्विल्ट को मैंने तह लगा कर वहाँ रख दिया है, इसका पानी चेंज किया है और इसका भी बिस्तर बिछाना है। तो इसको मैं जो है अभी झाड़ पोंछ कर बिछाऊंगी। किचन की भी साफ़ सफाई करनी है। इधर जो है आ, मैं जो मार्केट गई थी डालकर कपड़े वो रखे हैं और एक सिर्फ जो सोफ़ा का वो है थ्रो है वो है, क्योंकि उसमें दही जमाया था बांध कर और आज धूप निकल रही है अच्छी। इधर बर्तन मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के साफ़ करने हैं, बाकी ऑलमोस्ट मतलब काम ख़त्म ही है। और आज मुझे बनाने हैं दही बल्ले, दही मतलब दही के भल्ले, तो वो उसके लिए दाल मैंने रात में भिगोई थी। मौसम आज काफ़ी क्लियर है, आप देख सकते हैं कि आज सामने का घर दिख रहा है और बादल काफ़ी छाए हुए हैं। बोल रहे हैं कि आज बारिश होगी, देखते हैं होती है या नहीं, तो वो तो टाइम ही बताएगा कि बारिश होगी या नहीं। तो चलिए जी, बातें बहुत होगी, अगले लगते हैं काम पर।
Oh, let me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, I see you are real right now. You look into my eyes and felt a feeling that nothing got a dream like a sweet night. Hey, come on closer. Now I'm waiting for you, but don't hurry, oh slowly. Oh yeah, the moonlight around us.
तो देखिए जी, अगर टाइम मैं आपको दिखाऊं तो बारह बजकर दस मिनट हुए हैं, मतलब एक घंटा और दस मिनट में मैंने पूरा घर जो साफ़ कर लिया है। घर बिल्कुल साफ़ है। ये कपड़े मुझे धुलने के लिए लगाने हैं तो मैंने इधर रखे हैं क्योंकि कपड़ों वाली बकेट नीचे ही है। इधर सीढ़ियाँ भी क्लीन है, ये बस जो दरी है वो यहाँ नीचे बिछानी है, लेकिन उससे पहले मुझे इसके जो एक्स्ट्रा धागे वगैरह हैं वो कट करने हैं, तो इस वजह से मैंने यहाँ रखी है। सीढ़ियाँ भी बिल्कुल यहाँ से भी क्लीन है, नीचे से भी क्लीन है।
और डस्टबिन वहाँ रखे क्योंकि कूड़े वाले अंकल आएँगे अभी कूड़ा लेने। झाड़ू पोछा मैंने अच्छे से बिल्कुल कर दिया है, बिल्कुल साफ़। एक मिनट पहले दरवाज़ा लगा दूँ। तो देखिए दरवाज़ा मैंने लगा दिया, बाबू यहाँ पर खड़ा है, इधर भी साफ़ है, ये भी बिल्कुल साफ़ हो गया है और ये रूम भी बिल्कुल साफ़ मैंने कर दिया, इधर बिस्तर बिछा दिया, पानी इसका चेंज हो गया है और इधर किचन भी बिल्कुल साफ़ है, बर्तन वर्तन साफ़ करिए, बस अब मुझे भल्ले बनाने हैं, वो काम रह गया और ये जो सारा काम है साफ़ कर कर रख दिया। तो जी घर तो साफ़ हो गया है, इधर बाबू इधर खड़ा है और अब बस मुझे जो है ये वाली बेडशीट चेंज करनी है क्योंकि इसका क्या बेडशीट तो साफ़ है, लेकिन यहाँ पर क्या हुआ, मैंने जमाया था दही तो वो दही थोड़ा सा गिर गया, उस वजह से ये थोड़ी सी गंदी हो गई है। ऐसे जो है मुझे इस बेडशीट को चेंज करना है, लेकिन उससे पहले जो है मैं दही बल्ले बना लूँगी। किचन का सारा काम ख़त्म है, बस यही रहता है तो इसको कर लूँगी तो सारा काम ख़त्म हो जाएँगे और नीचे चली जाऊँगी। सिलाई का काम करने और पहले ये काम ख़त्म करूँ, उसके बाद फिर तैयार होती हूँ, थोड़ा सा अच्छा सा हुलिया बनाती हूँ और फिर नीचे जाती हूँ और मिलती हूँ आपको थोड़े टाइम के बाद, क्योंकि भल्लों की रेसिपी मैं शेयर नहीं करूँगी, क्योंकि काफ़ी बार जो है मैं शेयर कर चुकी हूँ और हर त्यौहार पे या कुछ भी सेलिब्रेशन हो तो मैं बनाती ही हूँ तो हर बार शेयर करूँगी तो वो फिर अच्छा सा नहीं रहेगा। और अगर आपने देखने होंगे तो मुझे बता दीजिएगा कि मीठे और नमकीन कैसे बनाते हैं तो फिर मैं आपके लिए एक स्पेशल जो है रेसिपी की वीडियो बना दूँगी। तो चलिए जी, पहले मैं बना लूँ। तो देखिए जी, इधर मेरे जो दही के बल्ले हैं बनकर तैयार हैं और इधर तड़के की मैं बुनाई कर रही हूँ क्योंकि मुझे बनाना है शाही पनीर। तो यहाँ पर मैंने पनीर को भी रोस्ट कर लिया, टाइसन और ये दोनों मोनिका खेल रहे हैं, तो ये दोनों इंजॉयमेंट कर लेंगे।
तो देखिए जी अब मैं तैयार हो गई हूँ, मैं जा रही हूँ मार्केट और निकाल रही हूँ मास्क। मास्क लगा दूँ पहले। चलिए अब चलते हैं मार्केट, देखते हैं का क्या लाते हैं।
तो देखिए जी, हम मार्केट से आ गए थे और मार्केट से आने के बाद जो भी मेरा गिफ्ट मुझे मिला है, ऑब्वियस सी बात है कि जो गिफ्ट मुझे मैरिज anniversary पर मिला है तो वो गोल्ड था, तो ये मेरी पसंद का ही उन्होंने मुझे लेकर दिया है। तो ये जी मुझे लेके दिए हैं उन्होंने इयरिंग्स कह लीजिए आप, या पता नहीं बालियाँ कहते हैं, टॉपस कहते हैं, मुझे नहीं पता ये क्या है। तो ये मुझे छोटे छोटे से बस चाहिए थे रेगुलर वेयर में डालने के लिए, तो ये मुझे लेकर दिए हैं मेरे Husband ने। और जिस मतलब जहाँ पर हम गए थे उनकी आज थी इनोग्रेशन, आ, मतलब ज्वेलरी की उन्होंने नई अपनी जो है ओपन की है। तो वहाँ पर हम गए थे तो वहाँ पर मुझे मतलब एक पायलें भी लेनी थी, लेकिन वो मैंने नहीं ली, क्योंकि मुझे बस यही थे कि मुझे इनकी ज़रूरत है तो वो मैंने ले ली, क्योंकि पायलें तो फिर मुझे जो है करवा चौथ पर मुझे मिली ही हैं। तो जो मैं अपने डाल कर गई थी बड़े वाले इयरिंग तो वो मैंने उतार दिए, हालाँकि वो भी जो है गोल्ड के ही हैं। तो ये फिर मेरे हस्बैंड ने बोला कि चलो ये डाल लो और फिर ये डाले ही रखना। तो मैं बोल रही थी कि कल डालूँगी, कि जिस दिन हमारी मैरिज anniversary है उसी दिन डालूँगी, क्योंकि आज थी चार और कल है पाँच तो पाँच को हमारी मैरिज anniversary है, लेकिन उन्होंने बोला कल क्या, आज क्या, आज ही डाल लो। तो यहाँ पर फिर मैंने डाल लिए थे और ये वाले मैंने उतार दिए। ये वाले मेरे जो हैं इनका भी डिज़ाइन सबको बहुत पसंद आता है। ये मैंने अपनी थर्ड मैरिज anniversary पर शायद बनवाए थे और उस उस टाइम पर फिर मैंने अपने हस्बैंड के लिए रिंग बनवाई थी और अपने लिए ये बनवाए थे। तो जी हम अभी आए हैं मार्केट से। मैंने आपको बता कर गई थी कि हम मार्केट जा रहे थे तो हम जी गए थे हमारे जो अंकल हैं जिनसे हम गोल्ड वगैरह लेते हैं तो उन्होंने न्यू शॉप खोली है होशियारपुर से, जो होंगे उनको पता होगा कि अवतार ज्वेलर्स ने अपनी न्यू जो है वो खोला है शोरूम। तो वहाँ पर इनोग्रेशन पे उन्होंने हमें बुलाया हुआ था, तो आज हम उनके वो गए थे। तो वहाँ से जी मुझे मिला मेरा anniversary gift. तो ये मुझे मतलब मेरे पास टॉपस भी थे और छोटी छोटी बालियाँ भी थी, लेकिन मुझे कुछ टॉपस और छोटी बालियों के बीच का चाहिए था, मीडियम सा, जो देखने में अच्छा भी हो और डेली वेयर के लिए कंफर्टेबल भी हो, क्योंकि जो मेरे टॉपस थे वो मैं डेली यूज़ में नहीं पहन सकती थी, क्योंकि टाइसन बाबू जो है ऐसे खींच देता है तो उनकी नीचे से चेन जो है निकलने का डर रहता है और एक उनमें स्टोन्स है, तो मेरे साथ एक चांस हो गया है कि उनका स्टोन जो है निकल चुका है, तो फिर मैं नहीं उनको जो है डेली में पहनती। और फिर अगर कहीं जाने में पहनो तो अच्छा भी लगता है, घर में इतना हैवी पहनना अच्छा भी नहीं लगता, क्योंकि आजकल आपको पता ही है हालात कैसे हैं। और जो छोटी बालियां हैं वो जब भी नहाते वक्त, कपड़े चेंज करते वक्त जब भी वो ऐसे उलझ जाती थी कपड़ों में तो गिर जाती थी, तो वो भी जो है मैं कभी-कभी उतार के रख देती थी, पहनती नहीं थी डर की वजह से कि कहीं घूम ना जाए। इस वजह से फिर मेरे हस्बैंड ने बोला था कि तुम्हें लेके दूंगा, तो उन्होंने जी मुझे मैरिज anniversary gift ये दिया है। तो कल है हमारी मैरिज anniversary, तो उन्होंने मुझे ये लेके दिया। मेरा मन था उन्हें एक गोल्ड का बैंड लेके देने का, मतलब बैंड ऐसे जैसा मेरा है छल्ला, ये इसमें डिज़ाइन है, लेकिन मैंने उनको प्लेन गोल्ड का लेके देना था, बस बीच में एक डायमंड, लेकिन वो नहीं मिला। उन्होंने बोला कि वो ऑर्डर पे बनवाना पड़ेगा, तो वो जो है हम रुक कर बनवाएंगे।
आज उनके पास टाइम नहीं था क्योंकि ऑब्वियस सी बात है, आज ओपनिंग थी तो रश काफ़ी था तो इस वजह से फिर ज़्यादा टाइम मुझे पायल्स भी लेनी थी, वो भी नहीं मिली और गजरे भी लेने थे चांदी के, वो भी नहीं मिले। तो वो हम जाएँगे किसी दिन फ्री होकर तो उनको पिक दे आएँगे तो वैसा जो है ऑर्डर जैसा भी बनाना होगा तो वो दे आएँगे। तो देखते हैं किस दिन जाते हैं। और अभी जो है हम आए हैं तो हस्बैंड मेरे जो है चले गए हैं और मुझे चाय बनाकर दे के गए हैं क्योंकि मुझे उनके हाथ की चाय अच्छी लगती है। तो देखिए जी, यहाँ पर मैं अपनी चाय लेकर बैठ गई हूँ, बिल्कुल कप भरकर मेरा पीने का मन था। तो साथ में मैंने बिस्किट लिए हैं, ये आटे के बिस्किट, और इधर बाबू को भी मैंने फ़ीड डालकर दे दी है कि मेरे पास बैठकर डालेगा और मुझे भी थोड़ी सी कंपनी हो जाएगी क्योंकि मैं अकेले में बैठकर खाऊँगी और फिर अकेले खाना मुझे अच्छा नहीं लगता। तो इस वजह से मैंने उनको बोला कि अगर आप खाओगे तो मैं चाय मतलब आप मेरे साथ पियोगे तो बना लो, नहीं तो रहने दो। फिर उन्होंने बोला, नहीं, मुझे ऑफ़िस जाने के लिए लेट हो जाएगा तो मैं ऑफ़िस साथ में ले जाऊँगा उसमें डालकर डम्बलर में और तुम पी लेना पीछे से। तो फिर मैंने सोचा, चलो टाइसन को साथ में फ़ीड दे देती हूँ तो ये भी खा लेगा और मैं भी जो है खा लूँगी। फिर उसके बाद जो है थोड़ा टाइम हम करेंगे आराम, क्योंकि आज और कल कल का दिन शायद मैं जो है नीचे से छुट्टी करूँ बुटीक से, क्योंकि मैंने जो है अपना काम दो दो दिन दिन जो है ओवर टाइम लगा कर जो है ज़्यादा कर लिया है। सो इस वजह से मैंने नहीं किया आज, और देखती हूँ कल करती हूँ नहीं करती हूँ। जो दही बल्ले हैं वो मैंने बना लिए हैं, मेरा सब्जी भी मैंने शाही पनीर की बना ली है। तो अब जो है हम चाय को एंजॉय करते हैं ताकि मेरी चाय ठंडी ना हो जाए। ठंडा मौसम बहुत है, आज बादल छाए हुए हैं, धूप निकली थी लेकिन फिर से बादल हो गए। तो आप भी बताइएगा कि आपको कैसा लगा मेरा anniversary का गिफ्ट। तो अब करती हूँ मैं इस वीडियो का एंड, और कल क्या पहनना है मुझे, कैसे तैयार होंगे या कैसे हम अपनी anniversary सेलिब्रेट करेंगे, तो वो आपके साथ जो है नेक्स्ट वीडियो में मैं जो है शेयर करूँगी, क्योंकि इस व्लॉग को एंड करना होगा, नहीं तो ये बहुत ही लंबा चला जाएगा। और जहाँ पर हम गए थे वहाँ मैं वीडियो शूट काफ़ी लोग कर भी रहे थे, तो मैंने नहीं, लेकिन नहीं की, क्योंकि थोड़े से उनके सिक्योरिटी इश्यूज़ हो जाते हैं, क्योंकि खुदा ना खास्ता अगर कुछ भी छोटा या बड़ा कुछ भी हो जाए तो फिर इससे क्लेम हमारे पर आएगा। तो इससे अच्छा है कि कुछ ना ही शूट करो, क्या क्या फ़ायदा है उनकी दुकान आपको दिखाने का, क्या फ़ायदा है ना। तो इस वजह से मैंने कुछ भी शूट नहीं किया। उन, उन्होंने अपने कैमरा मैन लगवाए हुए थे जो शूट कर रहे थे, कुछ लेडीज़ थी जो वहाँ पर वीडियोस अपनी बना रही थी, तो मैंने लेकिन नहीं बनाई क्योंकि वहाँ पर रश भी बहुत ज़्यादा था। तो चलिए जी, अच्छी लगी है तो कितना धुआं निकल रहा है, इससे आपको ना मजा पता चल रहा हो कितनी ठंड है। और मैंने कोटी नहीं लगा डाली क्योंकि नीचे से इनर डाला हुआ है।
अभी जो है हुड्डी डालूँगी, क्योंकि शाम का वक्त हो रहा है तो ठंड हो रही है। अब मैं पहले वीडियो का सोचा एंड कर दूँ और बार बार अजीब सा लग रहा है, क्योंकि थोड़ा नया है और टाइट सा है तो ऐसा टाइट मैंने नहीं पहना तो अजीब सा लग रहा है। और ये मैंने अपनी पसंद की नहीं ली। उन्होंने सजेशन मुझे दिया था दुकान वालों ने कि आप, आपके ऊपर ये अच्छी लग रही है तो मैंने ले ली। मैंने कहा दे दो, क्योंकि जब अपनी पसंद का देखने लग जाते हैं तो बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं, इस वजह से मैंने अपनी पसंद की नहीं ली। तो चलिए जी, अब करते हैं इस वीडियो का एंड। बातें बहुत कर ली, मिलते हैं आपको नई ब्लॉग के साथ। बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिए, बाय बाय।